स्टूडेंट, आज हम देखेंगे POSTPARTUM PSYCHOSIS। तो ये डिमांड थी आप लोगों की कि ये जो psychiatric emergency में वीडियो बनाई है, तो ये आजकल हम यही पढ़ रहे हैं। तो आज आजकल हम देखेंगे प्यूपेरियल POSTPARTUM PSYCHOSIS देखेंगे, जिसको प्यूपेरियल psychosis भी बोलते हैं। इससे पहले कल हमने देखा था वॉयलेंस एंड अग्रेशन, उस पर ये वीडियो बनाया था, ये कल आप लोगों ने देखा था। इससे पहले हमने सुसाइडल अटैम्प्ट देखा था कि उसमें कैसे कैसे उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, किसे बोलते हैं, कैसे उसका प्रिवेंशन होता है। तो देखिए ये एक के बाद एक वीडियो आपको मिल रहे हैं, ठीक है। इसके नोट्स प्रोवाइड हो रहे हैं, तो आप इसके नोट्स अपने नोटबुक में बनाइए और इससे वीडियो से समझ लीजिए, थोड़ा सा आपको फ़ायदा मिलेगा। और रिक्वेस्ट ये है कि जो लाइक नहीं कर रहे हैं, लाइक नहीं करते हैं, बस देखते हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि वो लाइक भी करें, तो थोड़ा बहुत फ़ायदा तो उन्हें होता ही होगा। और जो लोग न्यू हैं इसमें, अभी अभी आए हैं Mind Heist Nursing में पहली बार वीडियो देख रहे हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि वो सब्सक्राइब भी कर लें। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है, यानी कि जो घंटी का निशान है, उसे भी ज़रूर से टच कर लें, जिससे कि जितनी भी इस तरीके की वीडियो जो रिलेटेड टू एजुकेशन होती है, एंट्रेंस एग्ज़ाम होती है, आपको उसका नोटिफिकेशन अपना आप ही मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो POSTPARTUM PSYCHOSIS क्या होता है, ये भी क्या होता है, one of the psychiatric emergency, psychiatric emergency का ही एक फॉर्म होता है। और ये 12 से, यानी कि जो फर्स्ट टू, टू टू ट्वेल्व वीक्स होती है डिलीवरी के बाद के मदर के, जैसे मदर बच्चे को जन्म देती है तो उसके पहले से 2 हफ्ते से 12 हफ्ते के बीच में ये वाली प्रॉब्लम होने लगती है। और ये जल्दी ही इसका प्रोग्रेशन भी होता है, यानी कि जल्दी ही ये बढ़ती भी है। और ये दोनों के लिए ही क्या रहती है, खतरनाक होती है, मदर के लिए भी और बच्चे के लिए भी, दोनों को रिस्क में डाल सकती है, ठीक है। और this can detect on the basis of the mother illness, physical health, history of the mental illness and social support. तो इसका पता कैसे लगेगा कि कितनी, ये जो प्यूपेरियल psychosis भी इसको बोलते हैं, तो POSTPARTUM PSYCHOSIS वाली जो प्रॉब्लम है वो डिपेंड करती है मदर की इलनेस पे, कि मदर कितनी हेल्दी है या कितनी इलनेस है, कितनी उसको कमज़ोरी है, कितनी बीमार है, पहले से कोई ट्रीटमेंट चल रहा है क्या, उसकी फिजिकल हेल्थ कैसी है, और उसकी जो मेंटल कंडीशन है, दिमागी तौर से वो बीमार है या फिट है या नहीं है, उस पर भी डिपेंड करता है। कहीं कोई उससे पहले से कोई प्रॉब्लम तो नहीं है मेंटल वाली, या फिर कोई सोशल सपोर्ट उसको मिल पा रहा है कि नहीं, फैमिली सपोर्ट मिल पा रहा है कि नहीं, ये इस पर डिपेंड करता है कि उसको कितने तक का ये साइकोसिस हो पाएगी प्यूपेरियल, ठीक है, उसी पीरियड पे होती है, तो इसीलिए उसके नेम से इसका नाम है प्यूपेरियल psychosis भी बोलते हैं। तो इसके साइन एंड सिम्टम क्या है, साइन एंड सिम्टम मतलब लक्षण। तो इसमें क्या होगा, सीवियर एगिटेशन होगा, रेस्टलेसनेस होगी मदर को, और failing to breast feed the baby to the baby, मतलब कि उसको क्या रहेगा, एक घबराहट रहेगी और उसको रेस्टलेसनेस रहेगी, घबराहट बेचैनी रहेगी, और उसको जो ब्रेस्ट फीडिंग बेबी को नहीं करा पाएगी, मतलब वो बेबी को, बेबी रो रहा है और उसको भूख लगी है, लेकिन मदर क्या रहेगी, उसको फीड नहीं करा पा रही है, मतलब उसको उससे वो, अ, करवाने की कोशिश कर रही है लेकिन वो हो नहीं पा रहा, फेल हो जा रहा है, तो उस पर भी वो काफ़ी चिड़चिड़ी हो जाएगी। And hallucination, hallucination which may be visual, auditory and tactile. अब उसकी नींद पूरी नहीं होती, इसके वजह से ये वाली सिम्टम भी आने लगती है हेलुसिनेशन की, ठीक है। हेलुसिनेशन का मतलब होता है एक तरीके का झूठा मोटा भ्रम कि उसको लगेगा कोई उसको आवाज़ दे रहा है, या मतलब ऑडिटरी मतलब कोई उसको सुनाई देगा कुछ, विजुअल मतलब कुछ है नहीं सामने फिर भी उसको दिखेगा, टैक्टाइल मतलब लगेगा जैसे उसे कोई छू रहा है, तो मतलब स्पर्श संबंधी, सुनने के संबंधी और देखने के संबंधी सभी में उसको क्या रहेगा, हेलुसिनेशन रहेगा, भ्रम रहेगा। उसके बाद है delusion usually focused on the जो हेटिंग द बेबी, ठीक है। और उसको क्या रहेगा कि थोड़ा सा डिल्यूज़न भी रहेगा। डिल्यूज़न का मतलब भ्रम, भ्रम मतलब उसी तरीके का कि बच्चे से, बच्चे के प्रति उसको क्या रहेगा, हेट रहेगा, नफरत सी होने लगेगी, ठीक है, कि इसके वजह से मुझे रेस्ट नहीं मिल रहा है, ये नहीं मिल रहा और मैं अपने काम नहीं कर पा रही। बहुत तरीके के बहुत से कॉजेज़ हो सकते हैं। और, और क्या हो सकता है उसको, इन्फेंटिसाइड्स हो सकते हैं मदर को, मतलब बेबी के लिए, यानी कि बेबी की हत्या भी हो सकती है, मतलब कि उसको वो उसकी जान भी ले सकती है, यहाँ तक नौबत आ जाती है। और suicidal wishes at attempt and attempt, उसके अंदर क्या रहती है, सुसाइडल वाली जो हमने देखा था सुसाइडल अटैम्प्ट वाले, तो उस तरीके की फीलिंग आने लगेगी और उसके बारे में वो सोचेगी और फिर उसके साथ वो उसको क्या करेगी, अटैम्प्ट भी करेगी, कोशिश भी करेगी। फिर उसको नींद भी पूरी तरीके से अच्छे से नहीं आएगी, पुअर स्लीप होगा। और उसके, उसके क्योंकि बेबी के साथ वो बेबी को बार बार रोता है, देखना पड़ता है, और वैसी उसकी प्रॉब्लम शुरुआती तौर पे वो फिजिकली फिट भी नहीं रहती है, तो इससे वो थोड़ी इरिटेट हो जाएगी, नींद भी कंप्लीट नहीं होगी। दे मे हैव फीवर, उसको फीवर भी हो सकता है, and this could be sign of delirium, और उसके वजह से फीवर की वजह से उसको डिलीरियम का साइन हो सकता है, ठीक है। और which may be require specific investigation and management. तो इसके लिए क्या करना है कि उसका एक स्पेशल जो होती है रिक्वायरमेंट होगा, स्पेसिफिक इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत होती है, जांच की ज़रूरत होती है कि किस तरीके की इसको प्रॉब्लम है और इसकी इलाज क्या होगा, मतलब उसको कैसे हम ठीक कर सकते हैं। तो ये इसका हो जाएगा ट्रीटमेंट करने के बाद, मतलब इन्वेस्टिगेशन करने के बाद पता चल जाएगा कि किस तरीके का इसको फीवर कितना है और उसी की वजह से ये वाले साइन आ रहे हैं, तो फीवर को ट्रीट करना पड़ेगा, या फिर डिलीरियम ही है उसको, साइन ऑफ डिलीरियम, तो उसका देखना, इसमें भी, इसमें जो होता है उसको प्रॉब्लम आने लगेगी इसी तरीके की, ठीक है। तो ये भी एक तरीके का यही है, भ्रम टाइप का होता है, उसको बुखार हो सकता है, प्रलाप का संकेत हो सकता है, मतलब वही भ्रम टाइप का डिलीरियम वाला। And breast engorgement, breast engorgement का मतलब होता है भरे हुए लगेगा उसको अपने मिल्क, मिल्क भरे हुए लगेंगे, क्योंकि वो जो होती ब्रेस्ट फीड नहीं करा पा रही, लेकिन मिल्क तो उसको बन ही रहा है ना, तो वो नहीं करा पा रही है, तो उससे वो क्या होगा, मिल्क जो होता है उसके ब्रेस्ट में फिलअप हो जाएगा, मतलब भर जाएगा, बिल्डअप होगा, तो उससे अक्यूमुलेट होने की वजह से ब्रेस्ट उसको हैवी लगेंगे। And specific presentation, uh, the specific presentation uh, presentation on depend, uh, depend on on whether it's moods disorder, depression है, bipolar, uh, disorder, schizophrenia and other unspecified psychosis और डिलीरियम। तो क्या होगा कि उसको कुछ ना कुछ ऐसे स्पेसिफिक प्रेजेंटेशन, मतलब उसको देखने से ऐसा लगेगा कुछ ना कुछ जो भी उसकी कंडीशन हो रही है वो डिपेंड करेगा उसके मूड डिसऑर्डर, मतलब कहीं उसको ऐसा मूड डिसऑर्डर है जिसमें कि डिप्रेशन, बाइपोलर डिसऑर्डर हो सकता है, सिजोफ्रेनिया वाली प्रॉब्लम हो सकती है जो कि साइकोसिस है, हैं, और या फिर उसको कोई अनस्पेसिफाइड जैसे कि, अ, अभी जिसका पता नहीं है, जैसे साइकोसिस या डिलीरियम वाली प्रॉब्लम है, तो ये सारा निर्भर करता है कि वो उसकी दशा कैसी है दिमाग की, तो उस पर वो उसकी जो साइन एंड सिम्टम है उससे पता चलेगा कि उसको किस तरीके के प्रॉब्लम है, ठीक है। फिर है मैनेजमेंट। मैनेजमेंट में क्या होगा, पेशेंट को admit mother as she is a danger to herself और एंड द चाइल्ड, मतलब अगर वो अपने लिए ख़तरनाक हो रही है, बच्चे के लिए ख़तरनाक हो रही है, तो उसको क्या करना चाहिए, एडमिट करना चाहिए। And it better it is the mental hospital, और बेटर रहेगा कि इफ़ अगर वहाँ पे कोई मेंटल हॉस्पिटल है तो उसमें एडमिट करने ज़्यादा उसके लिए सही रहेगा, बेहतर रहेगा। And calm down the mother, और मदर को क्या करना पड़ेगा, उसमें शांत करना पड़ेगा, मतलब काम डाउन उसको रखना पड़ेगा मदर को। और गिविंग सडेशन, उससे क्या देना पड़ेगा, बाय द सडेटिव, जो थोड़ी सी उसको रेस्ट देती है ना, जो दवा से नींद आती है, तो इस तरीके की दवा देनी पड़ेगी, जैसे कि टैबलेट डायज़ेपाम हो गया टेन एम जी की, इस तरीके का दे दें जिससे कि थोड़ी देर रेस्ट कर ले, आराम कर ले। And specific management depend on the clinical presentation as noted above. तो फिर उसके, उसके अलावा जो, अ, हमने पहले देखा था कोई स्पेसिफिक अगर उसको साइन एंड सिम्टम हो रहे हैं किसी डिजीज़ से, डिजीज, डिजीज़ कंडीशन रिलेटेड, तो उसी से, उसी के अकॉर्डिंग उसको क्या देना पड़ेगा, जो भी क्लिनिकल प्रेजेंटेशन है, यानी कि जो भी उसके साइन एंड सिम्टम लक्षण है बॉडी में उसके अनुसार और उसकी जो, अ, हरकतें हैं उसके अनुसार पता चल जाएगा कि इसको किस तरीके की प्रॉब्लम है, उसी के अकॉर्डिंग उसको क्या देना पड़ेगा, ट्रीटमेंट मैनेजमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। And give antipsychotic to treat the psychotic feature. अगर साइकोटिक फीचर आ रहे हैं जैसे कि सिजोफ्रेनिया है, कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है, तो उसको एंटीसाइकोटिक वाली ड्रग देनी पड़ेगी। And treat underlying physical problem, अगर कोई उसको फिजिकल प्रॉब्लम भी है तो भी उसको जो भी प्रॉब्लम देखने को मिल रही है इन्वेस्टिगेशन में, जांच में, तो उसको ट्रीट करना पड़ेगा, उसका इलाज करवाना पड़ेगा। एंड सपोर्टिव साइकोथेरेपी देनी पड़ेगी उसको, मदर को और फैमिली को, ठीक है, दोनों को। और keep the baby around, keep the baby around the maintain mother to child bond, ठीक है। और बेबी को जो है उसके आसपास रखें जिससे कि मदर और बेबी की क्या बने, चाइल्ड, उनकी बॉन्डिंग बनाने के लिए उसको रखना पड़ेगा बेबी को उसके पास। और उसमें क्या करना पड़ेगा, उसको मॉनिटर करना पड़ेगा मदर को। Never leave the mother alone, उसको अकेले नहीं छोड़ना है बेबी के साथ, टू अवॉइड पॉसिबल हार्म, जिससे कि जो पॉसिबल हार्म हो सकते, पॉसिबिलिटी हो सकती कि वो बेबी को नुकसान दे सकती है या अपने खुद को नुकसान देती है, उसको उससे दूर करने के लिए, उसको बचाने के लिए उससे प्रिवेंट करने के लिए बेबी को अकेले में उसके पास नहीं छोड़ना है, मतलब बेबी को देना है ताकि बॉन्डिंग बने, लेकिन उस पर नज़र रखनी है। And other anxiety disorder can be manage through counselling. अगर कोई और एंजाइटी डिसऑर्डर है उसको, तो उसको क्या करना चाहिए, काउंसलिंग के थ्रू ठीक करना चाहिए, मतलब उसका मैनेज करना चाहिए उन प्रॉब्लम को। एंड मेंटल, जो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम है during the child birth present danger to the baby and mother. जो भी मेंटल प्रॉब्लम है मदर की हेल्थ से रिलेटेड ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ, यानी कि बेबी को बर्थ देने के समय में या तो प्रेजेंट में, तो क्या होगा, उससे बेबी को भी नुकसान हो सकता है और मदर को भी नुकसान हो सकता है, इसलिए पहले हमको उसको भी ध्यान देना है। And all health worker should educate mother about these problem at the antenatal period. इसलिए अगर उसको ये कोई मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम है जिस समय वो प्रेगनेंट प्रेगनेंसी पीरियड पे है, तो सभी जो जितने भी ये हेल्थ वर्कर्स होते हैं, चाहे एएनएम हो, चाहे नर्सिंग ऑफिसर हो, चाहे डॉक्टर्स हो, उनको उसका क्या करना चाहिए, एंटीनेटल पीरियड पे ही उसको एजुकेट करना चाहिए इन प्रॉब्लम्स के रिगार्डिंग, ठीक है। And be able to assess mother, और क्या करना चाहिए, be able to assess mother to postpartum period and provide the care needed in other in order to to prevent them, ठीक है। और क्या करना चाहिए कि उसको मदर को असिस्ट करवाना है, उसको देखना है कि जो भी प्रॉब्लम है उसके बारे में उसको एजुकेशन करना है। पोस्टपार्टम पीरियड में जिस तरीके की प्रॉब्लम आती है उसके लिए पहले से उसकी काउंसलिंग करनी है, उसको केयर प्रोवाइड करवानी है जिस तरीके की केयर की उसको ज़रूरत होती है, और ताकि इन सब प्रॉब्लम से क्या हो सके, दूर हो सके, ठीक है, और वो अपना केयर करने में एबल हो पाए। तो thank you guys for watching this video, please do like, share, comment and subscribe this channel. और कोई किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप बताइए, तो उस टॉपिक पे आपको मिलेगा। और हिंदी इंग्लिश दोनों में ही दिया है as per demand of students, तो आपको जो भी सही लगे आप वो ले सकते हैं। तो जाते जाते एक लाइक तो बनता है। Okay, good bye, take care.